Good morning everyone, welcome to our YouTube channel my smart classes. आप लोग जानते हैं कि हम लोग सामाजिक विज्ञान भूगोल के अध्याय फर्स्ट यानी संसाधन एवं विकास के जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है उसको हम लोग कर रहे हैं। तो इस चैप्टर पे एक वीडियो ऑलरेडी पहले बना चुके हैं। अगर अभी तक आपने उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, आप वहां से जा कर के उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए आज का जो को-, पहला क्वेश्चन है वो है कि सर्वाधिक वर्षा होती है, यानी सबसे अधिक वर्षा कहाँ पर होती है। तो ऑप्शन में दिया गया है पूर्णिया में, चेरापूंजी में, कोची में या मावसिनराम में। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मावसिनराम में सबसे अधिक वर्षा होती है। तो option number D is right answer. अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये कहा गया है कि लेटराइट मृदा का रंग होता है, यानी जो लेटराइट मृदा होता है उसका रंग किस प्रकार का होता है। तो ऑप्शन में दिया गया है पीला, लाल, काला, भूरा। जो लेटराइट मृदा होता है उसका रंग लाल होता है। कैसा होता है? तो लाल होता है। तो option number B is right answer हो जाएगा, लाल। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये कहा गया है कि गिरी अभ्यारण्य किस राज्य में अवस्थित है। देखिए सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि गिरी अभ्यारण्य क्या है। देखिए गिरी अभ्यारण्य जो है एक प्रकार का जंगल होता है। क्या है? एक प्रकार का ये जंगल है। ये जो जंगल है ना, ये भारत के, भारत के गुजरात राज्य में अवस्थित है। कहाँ पे है? गुजरात राज्य में। ठीक है, अगर इस जंगल का हम लोग क्षेत्रफल की बात करें, इसका जो क्षेत्रफल है ना, इसका क्षेत्रफल जो है चौदह सौ चौबीस वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ है। कितना? चौदह सौ चौबीस वर्ग किलोमीटर तक ये गिरी अभ्यारण्य फैला हुआ है। एक प्रकार का ये जंगल है। ठीक है, और इस जंगल में सबसे अधिक होते क्या हैं? तो इस जंगल में सबसे अधिक क्या होते हैं? लायन होते हैं, यानी शेर होते हैं। ठीक है, अगर विश्व में सबसे अधिक शेर कहाँ पे पाए जाते हैं तो इसका राइट आंसर निकल के आएगा गिरी अभ्यारण्य। ठीक है, तो ये कहाँ है? तो ये भारत के गुजरात राज्य में स्थित है। कहाँ पे है? भारत के गुजरात राज्य में। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। जो आप लोग देख रहे हैं ऑप्शन में दिया गया है गुजरात, तो option number C is right answer हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको बातें समझ में आ गया होगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये कहा गया है कि इनमें किस प्राकृतिक संसाधन का भंडार सीमित है। सीमित मतलब होता है कि एक समय आने पर क्या हो जाएगा, वो खम खत्म हो जाएगा, ठीक है, समाप्त हो जाएगा। तो इसमें कौन सा ऐसा संसाधन है जो एक समय आने पर ख़त्म हो सकता है? तो ऑप्शन पहला दिया गया खनिज तेल का या सौर ऊर्जा का, हवा का, पानी का। तो देखिए, जब तक संसार यानी दुनिया रहेगा तब तक क्या सूर्य का प्रकाश यानी सौर ऊर्जा का मतलब भंडार सीमित नहीं, ख़त्म नहीं हो पाएगा, हवा भी ख़त्म नहीं हो पाएगा हो पाएगा, पानी भी ख़त्म नहीं हो पाएगा। तो जो खनिज होते हैं यानी खनिज हुए, तेल हुए, अगर इसको अगर मतलब सही तरीके से इस्तेमाल नहीं किया जाए तो एक समय ऐसा आएगा कि इससे क्या हो जाएगा, ये ख़त्म हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ख़त्म हो जाएगा। तो option number A is right answer हो जाएगा, खनिज तेल। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक संसाधन नहीं है, यानी प्राकृतिक द्वारा निर्मित संसाधन नहीं है, जो प्राकृतिक से नहीं मिलता है। तो हम लोग भली भांति जानते हैं कि वन जो है प्राकृतिक से मिलता है, नदियाँ भी प्राकृतिक से ही मिलता है, खनिज भी क्या है, प्राकृतिक से मिलता है। अब नगर जो बच रहा है, नगर क्या है, एक प्राकृतिक संसाधन नहीं है, क्योंकि नगर हम लोग खुद तैयार करते हैं, ये कोई गॉड गिफ्टेड नहीं होता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, नगर। क्या हो जाएगा? नगर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये कहा गया है कि लोह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है? तो जो लोह अयस्क है वो किस प्रकार का संसाधन है? चलिए देखते हैं। लोह अयस्क जो होता है या नवीकरणीय होता है, अनवीकरणीय होता है, जैव होता है या मानवकृत होता है। तो जो लोह अयस्क है वह एक प्रकार का अनवीकरणीय संसाधन होता है। क्या होता है? अनवीकरणीय संसाधन।
तो इसलिए option number B right answer हो जाएगा। अगर आप भी आप लोग नवीकरणीय अनवीकरणीय जैव ये सारी चीज़ें के बारे में नहीं जानते हैं तो इस पर भी वीडियो बना चुके हैं, उसको अगर जानकारी लेनी है तो आप जा कर के प्ले लिस्ट में देख सकते हैं, वहाँ से सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी। तो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये कहा गया है कि संसाधनों के संरक्षण हेतु सर्वप्रथम किसने वकालत की थी? इन संसाधन के बचाव के लिए सबसे पहले किसने वकालत की थी? तो ऑप्शन ए में दिया गया है नेहरू जी ने, क्लब ऑफ रोम ने, संयुक्त राष्ट्र ने या जापान ने। तो संसाधन के संरक्षण हेतु सबसे पहले वकालत करने वाले व्यक्ति थे, उनका नाम था क्लब ऑफ रोम ने। कौन था? क्लब ऑफ रोम ने। तो option number B is right answer हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए ये कहा गया है क्वेश्चन कि बिहार में अति जल दोहन से भूमिगत जल में किस तत्व का संकेंद्रण बढ़ा है? बिहार में अति जल दोहन से भूमिगत जल में किस तत्व का संकेंद्रण बढ़ा है? सबसे पहले हम लोग इस संकेंद्रण वर्ड है, ये थोड़ा सा मतलब ऐसा लग रहा है कि मतलब जटिल सा लग रहा है। सबसे पहले हम लोग इसको क्लियर करते हैं। देखिए संकेंद्रण का मतलब होता क्या है कि एक ही समय पे, एक ही समय पे एक ही टाइम में अधिक चीज़ों को क्या करना, उपस्थित होना ही क्या कहलाता है, संकेंद्रण कहलाता है। एक ही समय पे एक ही जगह पे अधिक चीज़ों को उपस्थित होना ही क्या कहलाता है, संकेंद्रण कहलाता है। ठीक है, इसमें कहा गया है कि बिहार में जब अति जल दोहन की प्रक्रिया होती है तो किसका संकेंद्रण होता है? फेराइट का होता है या क्लोराइड का होता है या आर्सेनिक का होता है या लोह का होता है। तो इसका जो राइट आंसर निकल के आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर सी, आर्सेनिक का होता है। किसका होता है? आर्सेनिक का होता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
ये कहा गया है कि इंदिरा गांधी नगर परियोजना किस राज्य की महत्वाकांक्षी परियोजना है? जो इंदिरा गांधी नहर परियोजना है वह किस राज्य का महत्वाकांक्षी परियोजना है? तो वो जो है राजस्थान का महत्वाकांक्षी परियोजना है। तो option number B is right answer हो जाएगा, राजस्थान। क्या होगा? तो राजस्थान हो जाएगा, Rajasthan. Option number B is right answer. अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये कहा गया है कि किस परियोजना का मुख्य उद्देश्य बाढ़ नियंत्रण है, यानी बाढ़ को रोकने का कार्य करता है, वो कौन सा परियोजना है? तो पहला दिया गया है हीराकुंड परियोजना, दूसरा है भाखड़ा न, नंगल परियोजना, चंबल, कोसी। तो कोसी एक ऐसी परियोजना है जो बाढ़ों को क्या करता है? नियंत्रण करता है। क्या करता है? नियंत्रण करता है। तो इसलिए option number D is right answer हो जाएगा, कोसी। हो जाएगा कोसी। तो हम उम्मीद करते हैं ये सारी चीज़ें आपको समझ में आया होगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन दबा दे और इसे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें ताकि और भी विद्यार्थी इसका लाभ ले सके और आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो मिलता रहेगा मेरे चैनल के माध्यम से। Thanks watching for my video.